आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं वजन कम करने वाली एक्सेसाइजेस उन पेशिंस के लिए जिनको गुटनों में दर्द रहता है और साथी वो अपना वजन कम करना चाहते हैं गुटनों में जब दर्द रहता है तो वजन कम करने में दिक्कत होती है क्योंकि जब गुटने में दर्द रहता है ना ही वो morning walk या evening walk कर सकते हैं नहीं जादा देर खड़े होने वाले cardio exercises कर सकते हैं और नहीं running या jogging type के cardio exercises कर सकते हैं इसलिए आज का ये workout मैं आप लोगों के साथ share कर रही हूँ ताकि उन लोगों को फाइदा हो जिनको गुटनों में दर्द के साथ साथ वजन कम करना रहता है अगर वजन जादा हो और साथ ही गुटनों में भी दर्द रहता हो तो mostly doctors advise करते हैं वजन कम करने के लिए आप भी ऐसी ही दिक्कतों से गुजर रहे हैं तो आज का ये video end तक ज़रूर देखे आज की exercises गुटनों में बिलकुर भी pressure नहीं डालेंगे वीडियो को जादा से जादा शेयर करें ताकि जादा से जादा लोगों को फाइदा पहुँच सकें और चैनल को subscribe करना ना भूलें क्योंकि हर हफते इसी तरह मैं health related videos आप लोगों के साथ शेयर करती रहती हूँ और साथ ही notification bell पे click केजिए ताकि आपको उसी समय सारे videos की notifications मिल जाएं सबसे पहले हम warm up से शुरू करेंगे warm up बहुत ही जरूरी है जाएं आप कोई भी exercise शुरू करें स्टार्ट करते हैं अपर बोडी वाउम अप से इस तरह से विस्ट आप एंडाउं 10 ताइम्स देन राउंड राउंड गोल गुभाएंगे कलाईयों को दस बार clockwise एंद दस बार anti-clockwise देन एल्बों के लिए 10 टाइम्स करेंगे इस तरह से दस बार करेंगे फिर हम करेंगे शुल्डर राउंड एंड राउंड ताकि आपके सारे अपर लिंप की वाउम अप हो जाए दस बार clockwise एंद दस बार anti-clockwise अगर आपको गुटना मौर के बैटने में जमीन पर दिक्कत होती है तो आप यही सारे एक्सिसाइजेज चेयर पर बैठके भी कर सकते हैं और या तो दोनों गुटनों को सीधा करके भी कर सकते हैं दोनों हाथों को मिला लेंगे फिर उपर इस तरह से दस बार करेंगे नेक्स्ट हम करेंगे दोनों पेरों के वाम अप फॉर्स्ट फोट अप एंड आउन इस तरह से दोनों पेरों को ऊपर और नीचे खीशते हुए इस तरह से भी आपको दस बार करना है इसे गोल गोल घुमाएंगे दोनों पेरों को क्लॉक्वाइज दस बार एंटी क्लॉक्वाइज दस बार लास्ट फॉर्म अप करेंगे पैरों के वान है जिनको गुटनों में बहुत ज्यादा स्टिफनेस रहता है वह इस एक्सेसाइज को कम रेंज में भी कर सकते हैं जिनको दिक्कत नहीं है वह फुल रेंज में करें इस तरह से बीज बार करेंगे अब शुरू करेंगे एक्सेसाइज सारे एक्सेसाइज साइड वीव में ही दिखाऊंगी ताकि आपको क्लियर दिख पाए क्यूंकि ये एक्सेसाइज वजन कम करने के लिए है इन एक्सेसाइज को करते हुए आपको हो सकता है बहुत थकान महसूस हो दो एक्सेसाइज के बीच में 30 सेकेंज का रेस्ट टाइम ले सकते हैं शुरू करते हैं एक्सेसाइज से सबसे पहले दोनों हाथों से इस तरह से सपोर्ट ले लेंगे धीरे से एक पैर हल्का सा उपर उठाएंगे देन ट्विस्ट करेंगे साइड सेम इसी तरह से आपको 30 टाइम्स करना है एक एक पैरों के लिए 15-15 बार करना है सारे एक्सेसाइज बैठके या लेटके करने पे उट्डों में दर्द नहीं आएगा और साथ ही वजन कम करने में असानी होगी हलका सा कमर भी ट्विस्ट होगा आपका इस तरह से एक बार में 30 बार नेक्स्ट हम करेंगे दोनों पैरा को इस तरह से जितना हो सके फिला लेंगे और उसके बाद कि आपको टो टच करना है दोनों साइड वन तू थर्टी टाइम्स त्रीं दोनों पैरों को मिला लेंगे घुटना सीधा दोनों हाथों को मिला लेंगे इस तरह से दें ग्राइंडिंग पोस्ट करना है आपको लेकिन आपको यह ध्याश्ट प्राइंड रखना है बैक स्ट्रेट रखना है एक्सराइज को करते हुए इस तरह से वान हल्का असा पीछे भी जाना है वान है वान हो फिफ्टेन क्लोक वाइस फिफ्टेन आंटी क्लोक वाइस प्राइज को को नी सीधी रखनी है और इतने भी सीधे रहेंगे Then back, 15 बार clockwise, 15 बार anti-clock wise. तीस रेपिटिशन, ये टीन सेट्स करने हैं एक बार में, दिन में दो राउंड करने हैं. नेक्स्ट है, हलका सा गुटना मोर लेंगे और जमीन पे पैर रख लेंगे, अगर आपको गुटने मोरने में दिक्कत होती है, तो आप गुटने सीधे भी रख सकते हैं इस एक्सेसाइस के लिए, दोनों हाथ फिर से मिला लेंगे, आप एंड साइड साइड, ये टोटल अफ 5, 6, 7, 8, 9, 10, इस तरह से भी देख लीजे, 1, 2, 3, 4, जिस तरह से भी आपको असानी हो, गुटना मोर के, सीधा करके, आप टोटल, आप 20 काउंट करेंगे, यहां मैंने दोनों टेंडन अफ हैंड दिखाया आपको, next exercise में भी आपको same position लेना है, बैट के, गुटने दोनों सीधे रहेंगे, and आपको दोनों side hand support लेना है, एक हाथ उपर ले जाएंगे, then side bend करेंगे, जब आप side bend करेंगे, तो elbow भी हलका सा bend करेंगे, तो इस तरह से एक बार देख लीजिए, total of 30 count करना है, 30 बार 1, यह सारे exercise में आपको गुटने में कोई प्रेशर नहीं आएगा, सारे sitting में and lying down में रहेगा, क्यूंकि बैठे हुए, आपको गुटनों में कोई stress नहीं आता, फर्स्ट लेट के exercise है, इस तरह से normal position ले ले लेंगे, तो एक एक करके पैर आल्टरनेटली उपर उठाएंगे, आप से जितना उठ पाए, आप उतना ही उठाएंगे, अगर इतना हो रहा है आप से, इतना ठीफ है, टोटल तीज बार करेंगे, अगर शुरू में आप से तीज बार ना हो पाए, तो आप दोनों लेट के लिए 10-10, 20 टाइम्स भी कर सकते हैं, 20 रेपिटेशन्स, इस तरह से तीज बार, अगर तीज बार ना हो पाए, आप दीज बार भी कर सकते हैं, नेक्स, लेट राउंड, तैन आप दीज बार, तैन आप दीज बार, तैन अटीज बार, नेक्स भी कर सकते हैं, गान उर पकता है next, नी से सब्सक्राइब गान नाथ ग्हाम ग्हाय जान उरी ट्रिव्स के सरे लिर्फ पूपरर और पूरहितं दो पर्ङ्वर्च की सबसितमुर के लिरूलींट wym Fried एक्सरसाइज करते हुए अगर बहुत ज्यादा थकान हो तो आप बीच में ही रेस्ट टाइम ले सकते हैं नेक्स्ट दोनों गुतने को मोड़ेंगे फिर धीरे से स्ट्रेट करेंगे गुटने में अगर बहुत जारा दर्द हो तो आप उपर ये पोजिशन करने में अगर आपको दिक्कत रहे तो आप दोनों नी सिंपल नी स्लाइड कर सकते हैं टोटल ओफ ट्वेंटी रेपिटेशन बीज़ बार शुरुवात में आप दस बार से भी शुरु कर सकते हैं ये गुटनों के लिए अच्छा है शुरुवात में दस बार फिर बढ़ाके बीज बार कर सकते हैं नेक्स्ट दोनों गुटनें धिये से मोर लेंगे जितना आप मोर पाए और उपर उठा लेंगे दोनों एक साथ हैंस भी 90 डिगरी साइड चितना हो सके आप से फिर से साइड ऑपजिट हैंड लेग मोशन साइड शुरुआत में 20 रेपिटेशन से स्टार्ट करके 30 रेपिटेशन करने की कोशिश करें थ्री सेट्स दिन में दो रांग यह सारे एक्सराइज जो मैं आपको दिखा रही हूं थर्टी रेपिटेशन थ्री सेट्स दिन में दो रांग दोनों गुत्नों को हलका सा मौल लेंगे हैंज आप वान तू थ्री पूल दोनों हाथों से गुत्नों को टैच करने की कोशिश करें जितना हो पाता है आप से उतना ही करें और हलका सा अपर बॉड़ी उपर उठाके गुत्ने को टैच करने की कोशिश करें इस तरह एक बार में पंदर बार करना है तीन राउंड करने हैं और दिन में दो बार कर सकते हैं नेक्स्ट है अपर बॉड़ी साइड बेंडिंग सेम इसी पोजिशन में आपको करना है हलका सा बॉड़ी उपर उठा लेंगे साइड बेंड करेंगे इस तरह से इनिशिल तेन टाइम से शुरू करेंगे और टोटल अफ फर्टी काउंट करेंगे नेक्स्ट अपर बॉड़ी दोनों हाथों को एक साथ जोल लेंगे पैर जैसे है वैसे ही रखेंगे अपर बॉड़ी अलबो स्ट्रेट रखेंगे एंड साइड वान टू थ्री टोटल अफ थर्टी रपिटेशन तीस बार अगर तीस बार नहीं हो पाता स्टार्टिंग में तो आप दस बार से शुरू कर सकते हैं इसमें आपके नीज बिलकुल रेस्ट पे रहेंगे यह सारे एक्सरसाइज में आपको नी में कोई भी स्ट्रेस या स्ट्रेन नहीं रहेगा दोनों हाथों को कंदे के नीचे ले लेंगे इस तरह से धीरे से उपर आएंगे यह एक्सरसाइज बैक पेन के लिए बहुत अच्छा है अगर आपको पूरा उपर आने में दिक्कत होती है तो हलका सा अलबो बेंट भी रख सेप्ते हों इस तरह से दस बार करेंगे लास्ट एक्सरसाइज करेंगे लोनों हाथों को सीधा आगे रख लेंगे हाथ और पैर एक साथ ऊपर उठाएंगे इसे आपको दस बार ही करना है एक बार में टैन रिप्रटेशन् और पैर पैर आपको करेंगे लोनोंट आप से जितना हो सके उतना ही उपर आएंगे अगर बस इतना ही आप आए तो इतना ही करेंगे आप कि गुट्नों की दर्थ के रिलीव के लिए मैं पहले वी एक विडियो शेर कर चुकी हूँ यह सारे एकसिसाइजस के साथ आप उस वीडियो की भी एकसिसाइजस quality कर सकते हैं पेइन रिलीव के लिए आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही हल्पुल रहेगा ये सारे एक्सेसे गुटनों के दर्ट के साथ साथ अगर आपको मुटापा कम करना है ये एक्सेसे रेगुलर बेसिस पे करते रहे जरूर फाइदा क करेगा लेकिन उसके साथ आपको ये ध्यान रखना है आप डाइट में क्या ले रहे हैं अगर एक्सेसाइज विद डाइट करेंगे और साथी एक एक्टिव लाइफस्टाइल रखेंगे तो बहुत ही जल्दी आप वजन कम कर पाएंगे तो इस चीज का ध्यान रखें प्र इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो अब भी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लाइक और शेयर करना ना भूले जितना जादा से जादा हो सके शेयर कीजिए इस वीडियो को क्योंकि बहुत सारे लोग इस प्रॉब्लम में रहते हैं नी पेन के साथ क्य करें वजन कम करने के लिए तो आपके थूब दूसरे लोगों को भी फायदा हो इसलिए जादे से जादा शेयर कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तिल देन टेक केर